बिहार में बहार है, नीतीश कुमार है, ये लाइन आपने जरूर सुनी होगी। लेकिन बिहार में हो रही ऐसी ऐसी घटनाएं हो रही है जिसे जानकर आपके मन में यही सवाल उठेगा कि यह कैसी बहार है। बिहार में आरजेडी के विधायक Ritlal Yadav के भाई पर जान से मारने का गंभीर आरोप लगा है। इस मामले में राजधानी पटना के कोतवाली थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। पूरा मामला पटना जिले के खनन विभाग का है। इस पूरे मामले में पीड़ित खनन विभाग के इंस्पेक्टर क्या कुछ कह रहे हैं, आप खुद सुनिए।
धमका धमकी जैसी स्थिति कायम यहाँ पे हो गई थी। क्या हुआ था सर कल पूरा मामला थोड़ा सा बताइए।
मामला यही था कि गाड़ी को कल सब सुबह में जब्त किया, जब्त करे के दानापुर थाना में सुरक्षार्थ रखा गया था।
हाँ हाँ।
उसी को छुड़ाने के लिए कुछ लोगों के द्वारा आकर के कार्यालय में हो हंगामा किया गया।
अच्छा।
गाड़ी छुड़ाने का बात किया जा रहा था।
हाँ हाँ।
तब यहीं से संतोष कुमार का नाम का व्यक्ति था, उन्हीं के यहीं से तब खान निरीक्षक को मोबाइल पर धमकी दिया गया कि आप गाड़ी छोड़िए, फील्ड में कैसे जांच कीजिएगा, जांच कीजिएगा तो आपको हम गाड़ी हवा से चढ़ा करके आपको जान मार देंगे।
अच्छा। हाईवा से चढ़ा के जान मार देंगे।
हाँ, यही इनको द्वारा धमकी दिया जा रहा था यहाँ।
अच्छा।
यही सब बोल करके फिर वो लोग निकल गया।
अच्छा। कहाँ पर ये चेकिंग लगी थी सर?
सगना चौकी में वो दानापुर थाना अंतर्गत वो पड़ता है, वहीं पर गाड़ी सबको ओवरलोडिंग में पकड़ा गया था, जो सुरक्षा थाना में रखा गया था, उसी को छुड़ाने के लिए उनके द्वारा प्रेस दिया जा रहा था।
हाँ हाँ। कितने बजे यहाँ पर सब लोग आए थे?
ये वो साढ़े दस बजे यहाँ आए थे।
साढ़े दस बजे सुबह में?
सुबह में।
हाँ। कितने लोग होंगे?
वो पाँच छः आदमी थे।
क्या क्या कह रहे थे आपके?
कह रहे थे वही गाड़ी छोड़वाइए, गाड़ी छोड़िए, नहीं तो जान मार देंगे।
हम्म। हाँ। जान मार देंगे।
हाँ, यही सब धमकी दे रहा था।
क्या कुछ कार्रवाई आपने आपकी तरफ से हुई है सर अब तक?
वो थाना में FIR दर्ज करा दिया गया है, उनके द्वारा जांच की जा रही है, तब उसके बाद आगे की जो कार्रवाई होगा सो किया जाएगा।
अच्छा, FIR हुआ। हाँ हाँ। कहीं ना कहीं सर डर कायम है क्योंकि जिस तरीके से जो लोग
डर तो हो ही जाता है ना, अगर के धमकाने लगता है तो न डर तो हो ही जाता है।
कि अवैध बालू ओवरलोड होने के आरोप में एक ट्रक को फाइन किया गया था। इससे नाराज कुछ लोग खनन विभाग के कार्यालय पहुंच गए, जिला कार्यालय से नंबर लिया और वहीं से फोन पर जान से मारने की धमकी देने लगे। धमकी देने वालों ने खुद को आरजेडी के बाहुबली विधायक रितलाल का भाई बताया। कहा गया कि वो Ritlal Yadav के भाई हैं। रितलाल का नाम सुनते ही सभी डर गए। इसके बाद कोतवाली थाने में बीते मंगलवार को शिकायत दर्ज कराई गई। वहीं इस मामले को लेकर जो सहयोगी कर्मी हैं वो क्या कुछ कह रहे हैं वो भी सुनिए।
लोग आइन उसके बाद में धमकी देना शुरू कर दिए कि राजेंद्र अथी इंस्पेक्टर साहब कौन है, कौन गाड़ी पकड़ी।
अच्छा।
हमने हम लोग के भाई तो इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर साहब तो फील्ड में रहते हैं, हम लोग तो कार्यालय में हैं, क्या हुआ नहीं हुआ हम लोग को जो मिला जो हम लोग रेट बता देते हैं, चार्ज जो हुआ फाइन हुआ उसके अनुकूल।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
हमने कहाँ है उनको बुलाइए, हम लोग कहें कि फील्ड में है, फ़ोन नंबर लेन गाली गलौज और शब्द का प्रयोग पूरा किहिन। जितना भर मन मन भाषा नहीं जानते हम रीतलाल का भाई बोल रहे हैं। गोली मार देंगे, कुचल देंगे हाईवा से। हम हैं। बहुत तरह का।
डर लग रहा है सर अब?
हैं?
डर कायम है?
डर तो कायम रहेगा ही, मगर काम तो करना है। हम लोग तो बंधे हुए हैं नियम से। वो कुछ भी करके जा सकते हैं, मगर हम लोग कुछ कर नहीं पाएँगे।
क्यों नहीं कर पाइएगा सर?
इसलिए कि सरकार का नियम उल्टा है।
क्या नियम होना चाहिए?
नियम होना चाहिए, जान बचाने के होना चाहिए ना। हैं? जान बचाने के जगह आगे चल जाएगा, उसी को सरकार बना दीजिएगा।
तो आपने देखा कि सहयोगी कर्मियों ने बताया कि किस तरह से उन्हें डराया धमकाया गया और कहा गया कि अगर आप लोग ऐसा करेंगे तो फिर आपकी सड़क पर हत्या हो सकती है। हालांकि इस मामले को लेकर FIR दर्ज करा ली गई है, लेकिन सवाल यही है कि क्या बिहार में एक बार फिर से जंगल राज आ गया है? क्या अब विधायक के जो गुर्गे हैं वो उनका मनोबल बढ़ गया है, अब उनका जो दखल है वो सरकारी कामों में होगा? क्या वो पहले की तरह सरकारी अधिकारियों को दबाएंगे, डराएंगे और अपना काम कराएंगे? तो कई सवाल हैं। तो अब देखना होगा कि इस मामले पर आगे क्या कुछ पुलिस के तरफ से कार्रवाई की जा रही है। क्या उस गुर्गे को गिरफ्तार किया जाएगा जो खुद को विधायक का भाई बता रहा था? तो ये देखने वाली बात होगी। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत कर लें। इस खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।